रिसेंटली इंस्टाग्राम रील पे इस तरीके के नेम आर्ट वाली रील वीडियो जो बहुत ही तेजी से वायरल हो रही है। अगर आप भी अपना नेम का इस तरीके का वीडियो बनाना चाहते हो और वायरल करना चाहते हो अपनी वीडियो को, तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर से देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में दिखाने वाला हूँ capcut ऐप में हम इस तरीके के रील वीडियो कैसे एडिट कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते हैं। टाइप का रील वीडियो बनाने के लिए नेम आर्ट वाला हमें सबसे पहले एक ऐसा इमेज क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। नेम आर्ट का एक हमें इमेज बनाना होगा। तो हम इमेज बनाने के लिए पिक्सल लैब एप्लीकेशन का यूज़ करने वाले हैं। आपको प्ले स्टोर पर बिल्कुल फ्री में मिल जाता है, आप वहां से इसे इंस्टॉल कर लेना। ओपन करने के बाद आपको कैंसिल के ऊपर क्लिक कर देना है एंड इसे यहाँ से जस्ट डिलीट कर देना है, इसकी अभी हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Then उसके बाद आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके इमेज साइज के ऊपर क्लिक करना है। Then custom के ऊपर आप जाके यूट्यूब थंबनेल को सेलेक्ट करके जस्ट डन करना। अगर आपको कुछ इस तरीके का में बनाना है, ठीक है। और अगर आपको रील वीडियो का रेशियो में बनाना है तो आप यहीं पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना, इमेज साइज के ऊपर जाना एंड यहाँ पे आप नाइन पुट कर देना और यहाँ पे सिक्सटीन, ओके। ये पुट करने से रील वीडियो का रेशियो यहाँ पे आ जाएगा। Then आपको यहाँ पे एक फ़ोटो ऐड करना है, तो थर्ड वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक फ़ोटो यूज़ करेंगे इस तरीके का गार्ड फॉरेस्ट या फिर माउंटेन है सब का। तो मैं डिस्क्रिप्शन में दस फ़ोटो जो दे दूंगा, जो आपको अच्छा लगे उसे यूज़ करना। मैं इसे यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद इसे डन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये ऐड हो गया। Then इसका साइज़ को इंक्रीज करके पूरा स्क्रीन में फिल कर लेंगे और इसके ऊपर क्लिक करके इसे लॉक कर देंगे ताकि ये हिले ना, ओके। Then हमें यहाँ पे फॉन्ट ऐड करना है या फिर अपना नाम ऐड करना है। तो नाम ऐड करने के लिए ए के ऊपर आपको क्लिक करना, then उसके बाद टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड एडिट के ऊपर जाना है और अपना नेम यहाँ पे लिख देना है। तो मैं कमिल लिख देता हूँ जो कि हमारे चैनल का ऑनर है, ठीक है। और इसे कैपिटल में करके जस्ट डन कर देते हैं। Then इसको हम यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे, जहाँ भी हमें एडजस्ट करने का दिल होगा वहाँ कर लेंगे। और स्क्रॉल करने के बाद आपको एक फॉन्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस फॉन्ट के ऊपर आपको क्लिक करना एंड my font के ऊपर जाके आपको ये वाला फॉन्ट को चूज़ करना है, ओके। बट ये वाला फॉन्ट ऐड करना पड़ता है, पहले से एडेड नहीं रहता है। तो फॉन्ट ऐड करने के लिए आपको सबसे पहले फॉन्ट को डाउनलोड करना होगा। तो डिस्क्रिप्शन में आपको ये फॉन्ट मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे गेन कर सकते हो। Then उसके बाद आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा एंड उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डाउनलोड वाला फाइल के ऊपर जाना है और इस फॉन्ट को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसका नाम अर्बन जंगल है, इसे आप सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर देना, तो ये फॉन्ट यहाँ ऐड हो जाएगा। उसके बाद आप इसे सेलेक्ट करके जस्ट डन कर सकते हो, ठीक है। Then इसका साइज थोड़ा इंक्रीज कर लेंगे एंड उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करेंगे और स्पेसिंग के ऊपर जाके एक दो परसेंट या तीन चार परसेंट इंक्रीज कर देना, जितना मैं आपका लगने लगे कि हाँ थोड़ा अलग अलग हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे इंक्रीज करके जहाँ आपको एडजस्ट करने का दिल करता है वहाँ पर आप इसे एडजस्ट कर देना। तो मैं यहाँ रख लेता हूँ। Then उसके बाद इसमें आप थोड़ा बहुत ग्लो इफेक्ट ला सकते हो जो कि देखने में बढ़िया लगता है। तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं और लास्ट में जाके शैडो में इसे इनेबल करके जस्ट वाइट सेलेक्ट कर लेंगे या फिर ये वाला, तो वाइट ज़्यादा बेटर लग रहा है, सो वाइट को सेलेक्ट करते हैं एंड डन कर देते हैं, ठीक है। ग्लो इफेक्ट भी ऐड हो गया। देन इसमें आपको एक पीएनजी या फिर यू बोलो बर्ड वाला जो इमेज था उसे ऐड करना होगा। प्रोसेस बिल्कुल सेम होगा, यही थर्ड वाले बटन के ऊपर क्लिक करके इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और ये वाला बर्ड पीएनजी जो है इसे आप यहाँ पे ऐड कर देना, ठीक है। इसका link मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से इसे गेन कर सकते हो। देन उसके बाद इसे अच्छे तरीके से यहाँ हम एडजस्ट कर देंगे। ओके, ये काम हो गया, हमारा फोटो बन चुका है। अब इसे हमें सेव करना होगा, तो ये सेव वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं, save as a image and custom के ऊपर जाके अल्ट्रा और सेव टू गैलरी। ओके, तो ये सेव हो गया। अब उसके बाद हम capcut को यूज़ करेंगे एंड यहाँ एडिटिंग करने वाले हैं। तो capcut के बारे में आपको एक चीज़ पता होगा, हमें किसी वीपीएन से पहले कनेक्ट होना पड़ता है capcut को यूज़ करने के लिए। तो मैं यहाँ पे सुपर वीपीएन को यूज़ कर रहा हूँ एंड इसे ओपन करके जस्ट कनेक्ट कर लेते हैं। तो ओपन होगा, देन यहाँ एक ऐड आएगा, तो इसे कंटिन्यू टू ऐप के ऊपर क्लिक करके हटा सकते हैं। देन कनेक्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे, हम यहाँ पे कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब उसके बाद हमें अपने capcut को ओपन करना है, तो ये कनेक्ट कर दे, हाँ हो गया कनेक्ट। देन उसके बाद capcut को ओपन कर लेते हैं और ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना होगा। देन अपना जो फोटो है उस फोटो को आपको सेलेक्ट करना है, ये वाला, ठीक है। देन ऐड के ऊपर क्लिक कर देंगे, फोटो हमारी यहाँ पे ऐड होगी। अब उसके बाद आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑडियो के ऊपर क्लिक करना, साउंड के ऊपर क्लिक करना और एक यहाँ पे आपको साउंड ऐड करना है जिसका link मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो साउंड ऐड करने के लिए फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से इस म्यूजिक को सेलेक्ट कर लेंगे। 14 सेकंड का ये म्यूजिक है, तो प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करते हैं, इसे यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, ठीक है। ऐड हो गया। अब उसके बाद अपना इमेज को भी हम 14 सेकंड तक इंक्रीज कर लेंगे क्योंकि इतना ही दूर तक म्यूजिक भी है, तो इंक्रीज कर लिया। अब उसके बाद अपने म्यूजिक के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। एंड यहाँ पे मैच कटआउट के ऊपर जाना, देन इसे आप प्ले करोगे ना तो यहाँ पे बिल्कुल ये वाला पोर्शन पे आप देख सकते हो 4 सेकंड में जो ये अप जा रहा है, इस वाले पोर्शन पे आपको बीट सुनाई देगा, ठीक है। आप इसे प्ले करोगे तो आपको यहाँ बीट क्लियरली सुनाई देंगे। यहाँ पे 4 बीट हैं, जहाँ जहाँ ये ऊपर जा रहा है ना ग्राफ, वहाँ वहाँ पे बीट है, ठीक है। तो आप सिंपली से यहाँ पे इस तरीके से बीट्स को ऐड कर देना। यही सेम काम आपको थोड़ा दूर जाने के बाद भी करना होगा क्योंकि यहाँ पे भी बिल्कुल सेम पैटर्न में बीट है, ठीक है। तो यहाँ पे भी 4 बीट हम फटाफट ऐड कर देते हैं। ग्राफ को देख के भी आप समझ सकते हो कि हाँ यहाँ पे बीट्स हैं क्योंकि ये ग्राफ ऊपर जा रहे हैं। ओके, देन उसके बाद आप इसे डन कर देना। तो ये काम करना है और अपने फ़ोटो को इन्हीं बीट के अकॉर्डिंग कट करना होगा। थोड़ा जूम कर लेते हैं एंड यहाँ पे हमारा फर्स्ट बीट है तो यहीं पे इसे स्प्लिट करेंगे, देन नेक्स्ट फिर से स्प्लिट करेंगे, फिर से स्प्लिट करेंगे एंड उसके बाद यहाँ बीट है, यहाँ भी स्प्लिट करेंगे। ओके, देन लास्ट में भी एक हमारा 4 बीट्स हैं तो यहाँ पे भी आते हैं एंड इन्हें स्प्लिट कर देते हैं।
तो स्प्लिट वाला काम हो गया। अब उसके बाद एनिमेशन हमें ऐड करना है, तो स्टार्टिंग में पे क्लिक करना, एनिमेशन के ऊपर जाना एंड जो सबको यूज़ कर रहा है उसका नाम है अनफोल्ड, ये वाला, ठीक है। आप भी इसे यूज़ कर सकते हो बट मुझे ये उतना बढ़िया नहीं लगता है, तो हम क्या यूज़ करेंगे, नन इसे कर देंगे एंड कॉम्बो में हम जाएंगे, ठीक है। इन एनिमेशन नहीं यूज़ करेंगे, कॉम्बो में जाएंगे एंड यहाँ पे ये जो पॉपिंग है ना इसे आप यूज़ कर सकते हो, मुझे अच्छा लगता है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अगर जो जो सभी लोग यूज़ करें वो तो मैंने आपको बता दिया, अनफोल्ड है, आप उसे यूज़ कर सकते हो। Then उसके बाद इसे डन करना है, ठीक है। उसके बाद ये जो चार यहाँ पे हमें फोटोज़ मिल रहे हैं इनमें अनफोल्ड ही आपको यूज़ करना होगा क्योंकि वो बेटर है, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करना, एनिमेशन के ऊपर जाना एंड यहाँ से अनफोल्ड सेलेक्ट करना है। Then next वाले फोटो के ऊपर यहीं से आप स्विच हो जाना, then unfold को सेलेक्ट करना, फिर से नेक्स्ट वाले पे स्विच हो जाना, अनफोल्ड। एंड उसके बाद ये जो लंबा वाला है, ठीक है, ये देख सकते हो इतना बड़ा वाला, इसमें आपको कॉम्बो के ऊपर क्लिक करना होगा आपको, ठीक है। कॉम्बो के ऊपर आपको क्लिक करोगे then यहाँ पे आपको फिर से सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। आप ये बाउंसी को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। बहुत ही कमाल का इफेक्ट है ये वाला, बढ़िया लगता है देखने में, इसलिए मैं इसे यूज़ करने के लिए बोल रहा हूँ। इसे सेलेक्ट कर लेना, इसे आप डन करोगे then आप देख सो देख सकते हो कुछ इस तरीके का यहाँ पे इफेक्ट आया। Then उसके बाद बीट के अकॉर्डिंग यहाँ पे ढिच्चो ढिच्चो जो है अनफोल्ड वाला वो आएगा। Then ये वाला इफेक्ट काफ़ी बढ़िया लग रहा है। Then again आपको यहाँ पे जो लास्ट में चार है इनमें भी आपको अनफोल्ड ही यूज़ करना है, तो अनफोल्ड को फटाफट सेलेक्ट कर लेते हैं। एंड उसके बाद आप देख सकते हो कि हमारा जो वीडियो है वो कम्प्लीटली क्रिएट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप इस वीडियो को क्रिएट कर सकते हो, बहुत ही ईजी है इसे क्रिएट करना। अब उसके बाद सिंपली से एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करके आप इसे एक्सपोर्ट कर लेना, आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। सो I hope आपको हर एक स्टेप समझ आ चुका हो कैसे इसे क्रिएट करना है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, और वीडियो को यार लाइक जरूर से कर देना, ठीक है।